नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR और Taza Ho Le With Riya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो चूड़ा दही और तिलकुट खाकर फ्रेश हो जाइए और आज केशव की कहानी सुनिए। केशव डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में बहुत नाम कमा चुका है, साथ ही साथ BIHAR का है, ऑथर भी है। अब आगे कुछ डिटेल्स बताती हूँ। तो जब मैंने इनके बारे में सर्च करना शुरू किया तो मुझे ऑनलाइन बहुत सारे इनके राइटअप्स मिले, साथ ही साथ इनके लिए जो लिखे गए वो राइटअप्स मिले। उनमें से कुछ हेडलाइन जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा हिट किया। एक हेडलाइन मैं आपको पढ़कर सुनाती हूँ, वो ये कि a digital wizard entrepreneur and author from Bihar. तो ये हेडलाइन था फ्रॉम BIHAR, ये कुछ ज़्यादा ही इम्प्रेस कर गया मुझे। इसके अलावा आपको बताऊं कि दरभंगा के रहने वाले हैं, वही दरभंगा जिसे हम the heart of mithila कहते हैं। और यह बंदा जो है जीता जागा जागता एग्जाम्पल है इस सेंटेंस का कि age is just a number. आपको बताएं कि इनका कहना है कि जब हमें पता होता है कि हमें वो कैलिबर है, पोटेंशियल है, तो हम कर जाते हैं। हमें लगता है कि हमें नहीं, हमसे नहीं होगा तो वो हम नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर हमें पता है कि हमसे हो जाएगा तो हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि 16 साल की उम्र में इन्होंने अपना कंपनी फॉर्म किया था और काम चलाओ ग्लोबल एजेंसी के सीईओ बन गए थे 16 साल की उम्र में। पिछले जो जिनके बारे में मैंने बात की थी शरद, उन्होंने भी 16 साल की उम्र में कंपनी फाउंड किया था और ये भी 16 साल की उम्र में इन्होंने भी कंपनी फाउंड किया था। बहुत बड़ी बात है। अब इनकी कितनी उम्र है, क्या है, वो आगे आपको बताती हूँ। तो this young man is only 18 years old, just imagine, अभी बस 18 साल का है वो। इसके अलावा आपको बताऊं कि इस बंदे ने अपने करियर में बहुत ज़्यादा सक्सेस पा लिया है और इतना सक्सेस पा लिया है कि लार्ज क्लाइंट बेस ये बना चुका है डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में। साथ ही साथ ऑथर भी है, लिखता भी है, किताबें भी लिखता है डिजिटल मार्केटिंग मार्केटिंग से रिलेटेड, तो उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। इनका कहना है कि इंडिया में अभी बहुत सारे ऐसे पार्ट इन सभी चीज़ों से अछूत हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि बाकी कंट्रीज़ के कंपैरिजन में इंडिया के लोगों के पास ज़्यादा कैलिबर है। अगर वो चाहें तो डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में फिर से बहुत बड़ा जो है विजार्ड बन सकते हैं, वो भी बन सकते हैं, जैसा कि इनका कहना है कि बाकी लोगों से ज़्यादा इम्पैक्टफुल इंडिया के लोग हो सकते हैं। आगे बताती हूँ कि he got the title of best selling author by Amazon for his book tips for learning digital marketing, यानी कि अमेजॉन की तरफ से इन्हें ये टाइटल मिला था बेस्ट सेलिंग ऑथर। उसके अलावा इन्हें डिजिटल एंटरप्रेन्योर ऑफ BIHAR का भी खिताब मिल चुका है। इनके बारे में और भी आपको जानकारियाँ दूं तो ये यंग जनरेशन को काफ़ी इंस्पायर करते हैं, सिर्फ बुक्स नहीं लिखते, सिर्फ मार्केटिंग नहीं करते, यंगस्टर्स को कनेक्ट करते हैं, अपने साथ जोड़ते हैं और उन्हें चीज़ें सिखाते हैं। और इनमें एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, वो है इनकी विचारधारा। विचारधारा ये कि इन्फ्लुएंस करना, विचारधारा ये कि रोजगार पैदा करना, विचारधारा ये कि BIHAR में भी कुछ करना है। इसके अलावा ये भी बताएं कि इन्होंने एक सेंटेंस कहा है, learn new things every day to explore a new version of yourself. और ये कोई नया सेंटेंस नहीं है, हम आए दिन सुनते हैं लेकिन हम उस पर अमल नहीं करते हैं। तो इनकी कहानी देख के हमें अमल करना चाहिए कि हमें हर रोज़ कुछ नया सीखना चाहिए ताकि हम खुद में कुछ नया एक्सप्लोर कर सकें। इसके अलावा आपको बताएं कि केशव खुद का सोशल मीडिया प्रोफाइल ग्रो नहीं करते, ये हेल्प करते हैं पब्लिक फिगर्स को, एंटरप्रेन्योर्स को, जो स्टार्टअप्स करते हैं उनको, उनके सोशल प्रोफाइल्स को बढ़ाने में। और बहुत सारे सर्विसेज इसके अलावा भी ये प्रोवाइड करते हैं, वो है website development, social social media management. तो अभी BIHAR में बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स हो गए हैं, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग बहुत सारे लोग करने लगे हैं, लेकिन जिस उम्र में इसने किया है, 16 साल की उम्र में इसने शुरुआत कर ली और अभी 18 साल का है ये, और इस उम्र में ये जिसने ये पाया है ये सबने नहीं पाया। तो हमें ऐसी उम्मीदें हैं कि हम भी ये कर सकते हैं। और इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। आज मैं इतना ही इंस्पायर करूंगी आपको, बाकी आज का दिन आपका शुभ हो इसके लिए कहूँगी। और जो भी आप सुनना चाहते हैं, जिसकी भी स्टोरी सुनना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति है, हम कोई बहुत पॉपुलर इंसान के बारे में नहीं बता रहे हैं, हम उन लोगों के बारे में बता रहे हैं जो लोग हमसे अछूते रह गए हैं, जिनके बारे में हम नहीं जानते और वो डिज़र्व करते हैं मीडिया का अटेंशन। तो आपको लगता है कि आपके आसपास भी कोई ऐसा है तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।